हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel R D D sound में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए दो बेस और तीन टॉप का आपके लिए सेटअप लेकर आ गया हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको इस सेटअप के बारे में ए टू जेड जानकारी देने की पूरी कोशिश करूँगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊँगा कि इस सेटअप में मैंने कौन सा टॉप यूज़ किया है और कौन सा बेस यूज़ किया है। और साथ ही दोस्तों, आज की वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि टॉप को चलाने के लिए मैंने कौन सा एम्पलीफायर यूज़ किया है और दोस्तों बेस को चलाने के लिए मैंने कौन सा एम्पलीफायर यूज़ किया है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको इस सेटअप से रिलेटेड ए टू जेड जानकारी देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, आपके मन में इस सेटअप से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करके भी पूछ सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा या फिर स्क्रीन पर यूजर नेम शो हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और यदि दोस्तों आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को ऑल पर भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही मैं वीडियो जब भी अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सके। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इस सेटअप में हम कौन सा टॉप यूज़ करेंगे। तो दोस्तों, इस सेटअप में मैं Ahuja का पीए टॉप स्पीकर यूज़ करने वाला हूं, जिसका मॉडल नंबर दोस्तों आपको एस पी एक्स बारह सौ दस देखने को मिल जाएगा। जो कि दोस्तों ये टॉप आपको Ahuja की तरफ से एक हज़ार वाटेज का ये टॉप आपको देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये Ahuja का काफ़ी पॉपुलर टॉप है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस टॉप के पावर आउटपुट के बारे में। तो दोस्तों, इस टॉप का पावर आउटपुट आपको एक हज़ार वाटेज आरएमएस में देखने को मिल जाएगा और दोस्तों दो हज़ार वाटेज प्रोग्रामिंग पावर देखने को मिल जाएगा। अब चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं इस टॉप के फ्रीक्वेंसी रिस्पांस के बारे में। तो दोस्तों, इस टॉप का फ्रीक्वेंसी रिस्पांस आपको पैंतीस से बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, इस टॉप में आपको पंद्रह इंच के दो टॉप स्पीकर देखने को मिल जाते हैं, जिसके वॉइस कॉइल का साइज आपको चार इंच में देखने को मिल जाता है। अब चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं इस टॉप की सेंसिटिविटी के बारे में। तो दोस्तों, इस टॉप का सेंसिटिविटी आपको एक सौ तीन डीबी देखने को मिल जाता है। अब चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं इस टॉप के इम्पीडेंस के बारे में। तो दोस्तों, इस टॉप का इम्पीडेंस आपको फोर ओम इम्पीडेंस देखने को मिल जाता है। अब चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं इस टॉप के नेट वेट के बारे में। तो दोस्तों, इस टॉप का नेट वेट आपको उनसत्तर पॉइंट आठ सौ के जी देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब फाइनली बात कर लेते हैं इस टॉप के अप्रॉक्स प्राइस के बारे में। तो दोस्तों, इस टॉप का प्राइस आपको पैंतालीस से अड़तालीस हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, ये मैं केवल आपको अप्रॉक्सीमेटली प्राइस बता रहा हूँ। दोस्तों, ये कोई फिक्स प्राइस मैं आपको नहीं बता रहा हूँ। दोस्तों, फिर काफ़ी सारे भाई लोग कमेंट करके बोलते हैं कि भैया आप प्राइस गलत बता रहे हो, ज़्यादा बता रहे हो, कम बता रहे हो। दोस्तों, मैं केवल आपको अप्रॉक्स प्राइस बता रहा हूँ। दोस्तों, मैं जो प्राइस आपको बताता हूँ वो आपके एरिया में कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है, इसलिए दोस्तों आप गलत कमेंट मत कीजिएगा प्लीज़। तो चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि इस सेटअप में मैंने कौन सा बेस यूज़ किया है। तो दोस्तों, इस सेटअप में मैंने Ahuja का S W X one zero one bass use किया है, जो कि दोस्तों ये बेस आपको Ahuja की तरफ से एक हज़ार वाटेज का ये बेस आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इस बेस का पावर रेटिंग आपको एक हज़ार वाटेज आरएमएस में देखने को मिल जाता है और दोस्तों दो हज़ार वाटेज प्रोग्रामिंग पावर देखने को मिल जाता है। और साथ ही दोस्तों ये बेस आपको वन वे बेस देखने को मिल जाता है और दोस्तों इस बेस में आपको 18 इंच का एक स्पीकर देखने को मिल जाता है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस बेस के फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में। तो दोस्तों इस बेस का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आपको 36 से 200 हर्ट्ज देखने को मिल जाता है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस बेस के इम्पिडेंस के बारे में। तो दोस्तों इस बेस का इम्पिडेंस आपको एट ओम इम्पिडेंस देखने को मिल जाता है। और, और साथ ही दोस्तों इस बेस में स्पीकर का वॉइस कॉइल का साइज़ आपको फाइव इंच देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों इन और आउट दोनों लेयर में देखने को मिल जाता है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस बेस के नेट वेट के बारे में। तो दोस्तों इस बेस का नेट वेट आपको पचपन के जी देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों फाइनली अब बात कर लेते हैं इस बेस के अप्रॉक्स प्राइस के बारे में। तो दोस्तों इस बेस का अप्रॉक्स प्राइस आपको पैंतीस से अड़तीस हज़ार के बीच में देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये बेस आपको पैंतीस से अड़तीस हज़ार के बीच में इजीली आपके मार्केट में ये बेस आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक वॉच कर लिया तो दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को SUBSCRIBE भी कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि इस सेटअप में टॉप को चलाने के लिए कौन सा एम्पलीफायर यूज़ किया है। तो दोस्तों इस सेटअप में मैंने टॉप को चलाने के लिए स्टूडियो मास्टर का P A four point five amplifier use किया है, जो कि दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको स्टूडियो मास्टर की तरफ से काफ़ी हैवी वोल्टेज का ये एम्पलीफायर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये एम्पलीफायर स्टूडियो मास्टर का काफ़ी पॉपुलर एम्पलीफायर है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट के बारे में। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको टू ओम पर दोनों चैनल पर बाईस सौ पचास वाटेज दोनों चैनल पर आरएमएस में निकाल कर दे देता है। और दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको फोर ओम पर दोनों चैनल पर सोलह सौ वाटेज आरएमएस में निकाल कर दे देता है। और दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको एट ओम पर नौ सौ पचास वाटेज दोनों चैनल पर आरएमएस में निकाल कर दे देता है, जो कि दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको काफ़ी अच्छा आउटपुट निकाल कर दे देता है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के ब्रिज मोड पावर आउटपुट के बारे में। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको ब्रिज मोड में एट ओम पर बत्तीस सौ वाटेज आरएमएस में निकाल कर दे देता है और दोस्तों फोर ओम पर पैंतालीस सौ वाटेज आरएमएस में निकाल कर दे देता है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर के बारे में। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर का डंपिंग फैक्टर आपको चार सौ देखने को मिल जाता है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आपको बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये काफ़ी बेस्ट है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के नेट वेट के बारे में। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर का नेट वेट आपको तैंतीस के जी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के अप्रॉक्स प्राइस के बारे में। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर का अप्रॉक्स प्राइस आपको छप्पन से साठ हज़ार के बीच में देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको छप्पन से साठ हज़ार के बीच में इजीली आपके मार्केट में देखने को मिल जाएगा। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि बेस को चलाने के लिए हमें कौन सा एम्पलीफायर लेना चाहिए। तो दोस्तों बेस को चलाने के लिए मैं Ahuja का एल एक्स पैंतालीस सौ एम्पलीफायर यूज करने वाला हूँ, जिसका पावर आउटपुट आपको दोस्तों एट ओम पर एक हज़ार वाटेज दोनों चैनल पर आरएमएस में देखने को मिल जाएगा।
और दोस्तों फोर ओम पर ये एम्पलीफायर आपको पंद्रह सौ पचास वाटेज दोनों चैनल पर आरएमएस में निकाल कर दे देगा। और दोस्तों टू ओम पर ये एम्पलीफायर आपको बाईस सौ पचास वाटेज दोनों चैनल पर आरएमएस में निकाल कर दे देगा। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के ब्रिज मोड पावर आउटपुट के बारे में। तो दोस्तों ब्रिज मोड में ये एम्पलीफायर आपको एट ओम पर इकतीस सौ वाटेज आरएमएस में निकाल कर दे देगा और दोस्तों फोर ओम पर पैंतालीस सौ वाटेज आरएमएस में निकाल कर दे देगा। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर के बारे में। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर का डंपिंग फैक्टर आपको 400 देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इस एम्पलीफायर का नेट वेट आपको छत्तीस पॉइंट पचास के जी देखने को मिल जाता है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आपको 20 से बीस हज़ार हर्ट्ज़ देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों काफ़ी बेस्ट है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के अप्रॉक्स प्राइस के बारे में। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर का अप्रॉक्स प्राइस आपको 50 से पचपन हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा। दोस्तों हो सकता है कि इस एम्पलीफायर का प्राइस आपके मार्केट में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, तो वहाँ पर आप अपने हिसाब से मैनेज कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस सेटअप के कनेक्शन के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे टॉप के कनेक्शन के बारे में। तो दोस्तों इस सेटअप में मैंने Ahuja का एस पी एक्स बारह सौ दस मॉडल का टॉप यूज़ किया है, जो कि दोस्तों फोर ओम पर एक हज़ार वोल्टेज का टॉप है। और दोस्तों मैंने इस सेटअप में टॉप को चलाने के लिए स्टूडियो मास्टर का P A four point five amplifier use किया है, जो कि दोस्तों टू ओम पर बाईस सौ पचास वोल्टेज दोनों चैनल पर निकाल के देता है। और दोस्तों फोर ओम पर सोलह सौ वोल्टेज दोनों चैनल पर आरएमएस में निकाल कर देता है। तो दोस्तों इस सेटअप में हम इस एम्पलीफायर के ऊपर एक टॉप एक चैनल पर चलाएंगे और दोस्तों दूसरे चैनल पर हम दो टॉप चलाएंगे। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर के एक चैनल पर हम दो टॉप चलाएंगे, जो कि दोस्तों एक टॉप मेरा एक हज़ार वोल्टेज का है। तो दोस्तों पहले जब हम कनेक्शन करेंगे तो दोस्तों दोनों टॉप का वोल्टेज मिलाकर हो जाएगा दो हज़ार वाट और दोस्तों फोर ओम से हो जाएगा डायरेक्ट टू ओम। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको टू ओम पर बाईस सौ पचास वोल्टेज आरएमएस में निकाल कर दे रहा है। दोस्तों दो टॉप आप इस एम्पलीफायर के एक चैनल पर चला सकते हैं, जो कि दोस्तों आपका दोनों टॉप का वाटेज हो जाएगा दो हज़ार वाटेज और दोस्तों ये एम्पलीफायर आपको बाईस सौ पचास वाटेज टू ओम पर निकाल कर दे रहा है। तो दोस्तों यदि आप इस एम्पलीफायर के टू ओम पर दो टॉप चलाते हैं और दोस्तों ढाई सौ वाटेज यदि पावर ज़्यादा रहता है तो दोस्तों इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों आपका टॉप काफ़ी ज़्यादा खुल के और दोस्तों काफ़ी अच्छा टॉप बचेगा। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि इस एम्पलीफायर के एक चैनल पर हम एक टॉप कैसे चलाएंगे। तो दोस्तों मैंने इस सेटअप में Ahuja का एस पी एक्स बारह सौ दस मॉडल का जो टॉप यूज़ किया है वो दोस्तों फोर ओम पर एक हज़ार वोल्टेज का टॉप है और दोस्तों जो हमारा एम्पलीफायर है वो दोस्तों फोर ओम पर सोलह सौ वोल्टेज दोनों चैनल पर आरएमएस में निकाल कर देता है। तो, तो दोस्तों जब आप इस एम्पलीफायर के एक चैनल पर एक टॉप चलाएंगे तो दोस्तों आपका जो टॉप है वो दोस्तों एक हज़ार वोल्टेज का है और दोस्तों एम्पलीफायर जो है फोर ओम पर सोलह सौ वोल्टेज आरएमएस में निकाल कर दे रहा है। तो, तो दोस्तों दिक्कत यहाँ पर आती है कि जो हमारा एम्पलीफायर है वो दोस्तों सोलह सौ वोल्टेज फोर ओम पर निकाल कर दे रहा है और दोस्तों हमारा जो टॉप है वो दोस्तों एक हज़ार वोल्टेज का है। तो दोस्तों आप इस सिचुएशन में ये कर सकते हैं कि आपके एम्पलीफायर के जिस भी चैनल पर आपका टॉप चल रहा है उसका वॉल्यूम दोस्तों आप थोड़ा कम रखिएगा। तो दोस्तों उससे क्या होगा कि आपका टॉप चलेगा नहीं और दोस्तों आपको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। या भी दोस्तों आप ये कर सकते हैं कि Ahuja S P x बारह सौ दस मॉडल टॉप की जगह आप एस पी एक्स पंद्रह सौ दस मॉडल का टॉप यूज़ कर सकते हैं, जो कि दोस्तों वो टॉप आपका फोर ओम पर तेरह सौ वाटेज का टॉप है। तो दोस्तों वो टॉप इस एम्पलीफायर के इस चैनल पर इजीली वो टॉप चल जाएगा। दोस्तों यदि तीन सौ वाटेज पावर ज़्यादा रहेगा तो दोस्तों उससे कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, उससे दोस्तों आपका टॉप काफ़ी अच्छा और दोस्तों काफ़ी खोल कर बजेगा। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि इस सेटअप में हम बेस का कनेक्शन कैसे करेंगे। तो दोस्तों इस सेटअप में मैंने Ahuja का एस डब्ल्यू एक्स एक हज़ार दस मॉडल का बेस यूज किया है, जो जो कि दोस्तों ये बेस हमारा एट ओम पर एक हज़ार वाटेज का बेस है। तो दोस्तों मैंने इस बेस को चलाने के लिए इस सेटअप में मैंने Ahuja का एल एक्स से पैंतालीस सौ एम्पलीफायर यूज़ किया है, जो कि दोस्तों वो एम्पलीफायर हमको एट ओम पर दोनों चैनल पर हज़ार वाटेज आर एम एस में निकाल कर दे देता है। तो दोस्तों एक बेस का कनेक्शन हम इस एम्पलीफायर के एक चैनल पर कर देंगे और दोस्तों दूसरे बेस का कनेक्शन हम इस एम्पलीफायर के दूसरे चैनल पर कर देंगे। आई होप कि दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को SUBSCRIBE भी कर दीजिएगा। दोस्तों यदि आपके मन में इस सेटअप से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो, तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम करके पूछ सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा या फिर स्क्रीन पर यूजर नेम शो हो जाएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।